समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने अयोध्या के साधु संतों के एक जत्थे से मुलाकात की। करतलिया बाबा आश्रम के महंत रामदास महाराज ने akhilesh yadav को रामनामी भेंट की और इस मौके पर ayodhya के सांसद अवधेश कुमार की मौजूदगी में अखिलेश ने कहा कि उनकी पार्टी की सरकार बनने पर ayodhya को स्मार्ट सिटी बनाएंगे। अखिलेश ने ayodhya में जलभराव और सड़क धंसने के मामले की जानकारी भी ली। akhilesh yadav ने कहा कि लोकसभा चुनाव में ayodhya के नतीजों ने बीजेपी की नींद उड़ा दी है। बीजेपी में निराशा और हताशा है। अखिलेश ने दावा भी कर दिया है कि समाजवादी पार्टी आने वाले उपचुनाव और 2027 का विधानसभा चुनाव दोनों जीतेगी। वहीं साथ ही akhilesh yadav ने ayodhya को लेकर एक नया दावा किया है। अखिलेश ने कहा है कि जैसे विकास का पैसा छूमंतर हो गया, वैसे ही ayodhya में बिजली के खंभों से लैंप और लाइट भी गायब हो गई। अखिलेश ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें सड़क के दोनों तरफ पोल दिख रहे हैं। हालांकि उनके इस दावे में कितना दम है, इसकी पड़ताल जरूरी है। akhilesh yadav ने ayodhya को लेकर सोशल मीडिया का दावा करते हुए लिखा, ayodhya में जिस तरह विकास का पैसा छूमंतर हो गया, वैसे ही बिजली के खंभों से लैंप लाइट सब कुछ गायब हो गया है। जनता पूछ रही है कि जब लाइट ही नहीं है तो लाइट के पोल के नाम से भुगतान कैसे हुआ? करोड़ों कमाकर भाजपाई ठेकेदारों के घर तो रोशन हो गए, लेकिन जनता के हिस्से आया सिर्फ अंधेरा। ये बीजेपी राज है या अंधेरी नगरी? तो akhilesh yadav ने ये ट्वीट किया। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने ayodhya के साधु संतों के एक जत्थे से मुलाकात भी की और उसके बाद ये ट्वीट akhilesh yadav का सामने आया। ayodhya को लेकर akhilesh yadav ने ये नया दावा किया है और उन्होंने कहा कि जैसे विकास का पैसा छूमंतर हो गया, वैसे ही ayodhya में बिजली के खंभों में लैंप लाइट का गायब हो गया।